दोस्तों आज एक बराच्छा इंपोर्टेन ओपरेशन हुआ है इसलिए हम सब्सक्राइब लोग से सेयर करें कल शाम में एक टेक्निकल इंपूर्ट जिनेट किया जिसकी विसी पर उतरहुल बढ़गा में एक जॉइंट ओपरेशन लॉंज किया आड़्मी पुलीस यारपी आड़्मी और बढ़गाउं पुलीस साले मिलके और रात में इंकॉंटर सुरात हो गई और आज तीनों टेरिस्ट मारे गए तीनों लसकर तवा के टेरिस्ट है जो आपने आपको ट्यारत बोलते हैं उसमें एक जो इंपॉर्टन टेरिस्ट है जिसका हम सब नाम जानते हैं इसका कॉर्ट नेम अबुल्ला है ये दो हजार एक में सबसे पहले एक्टिव हुआ था और दो हजार तिरे तक एक्टिव ने भाग लिया उसका ये एरेस्ट हो गया था और पिछे साल दिसंबर दो जार इकिस में जेल से हैल्स ग्रांट पर ये रिहा हुआ उसका फिर से ए लतीफ रातर है जो कभी अबू कासिम का राइटन होता था उसके साथ चलता था 24 जिन जून 2013 को हैदरपूरा पर आर्मी करणवा पर एक मेजर अटेक हुआ था यही लतीफ रातर है जो अपने गारी में पहले टेरिस्ट को पाकिस्तानी को इरसाथ गरे को अपने घर में सब्सक्राइब करें तो इस साल मैं में हम सब जैसाथ जानते हैं कि जो एक कस्वनी पढ़नी थे राहूल भर्ट जो मुलाजीम थे चलता तर्सार कौफिस में उस पर टेक किया था कातला हमा हम लोग इसके पीछे तवीश लगे वे थे उसके दो दिन दिन बाद यह आमीर भ किया था तो दोनों किलिंग में जो इसके साथ एससेट किया था जैसे राहूल भट के किलिंग में दो एक्टी भी था उसको मुलोग पहली मार गिराए थे और आमीर भट के साथ किलिंग में लतिव के साथ दो और तेरिश था उसको मार गिराए थे यह बच गया था जिसका जिक बार बार आप लोग भी करते हैं, हम भी करते हैं लोग, यह मारा गया, आज आमीन भट को भी, राउल भट को भी इंसाफ मिला है, और सेकर्टीफ फोर्स के लिए, पुलिस के लिए, खासर के अवाम के लिए अच्छी बात है, क्योंकि इसका ज्यादा इंटेक्ज होता थ कि बेंगे पुलिस के लिए पुलिस के लिए थाओ टाओ।